प्यारे बच्चों, क्लास ट्वेल्थ मॉडल प्रश्न सेट चार का आंसर आज इस वीडियो के माध्यम से आप लोग को समझाऊंगा। एक बच्ची ने रिक्वेस्ट किया था कि सर थोड़ा सा समझा के बताइएगा आंसर, तो चलिए आज हम लोग समझते हैं इसको और आंसर को भी करते जाते हैं। अपने चैनल Economics+ पर यदि आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, घंटी का आइकन को दबा लें और अपने मित्रों के साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि वो भी इस वीडियो से लाभान्वित हो सके। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद जो आप लोगों ने इतना सपोर्ट किया और एक विश्वास बनाए रखा और इस परिवार को बढ़ाने में मदद भी दिए। तो इस परिवार की संख्या चार हज़ार से पार हो गई है, जिसके लिए आप लोग को तहे दिल से धन्यवाद। तो चलिए आज कुछ नया सीखते हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से आर्थिक क्रिया का एक उदाहरण है। तो मित्रों की शादी में शामिल होना, पूजा करना, दान करना। यहाँ आर्थिक क्रिया पूछ रहा है तो आर्थिक क्रिया मतलब होता है जिससे धन की प्राप्ति होती है, तो वस्तुओं का विनिमय से धन की प्राप्ति होगी, इसलिए इसका आंसर डी होगा। संसाधनों के वितरण की समस्या संबंध किस केंद्रीय समस्या से है? तो केंद्रीय समस्या है कैसे उत्पादन करें, क्योंकि संसाधनों से हम लोग को काम लेना है कि हम लोग उससे कैसे संसाधन से उत्पादन कर सकते हैं, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा सी, कैसे उत्पादन करें। साधनों की मितव्ययिता से क्या तात्पर्य है? तो साधनों की मितव्ययिता मतलब सोच समझ के उसका हम लोग को प्रयोग करना, तो इसलिए हो जाएगा साधनों का उत्तम उपयोग करना ही इसका मितव्ययिता है। किस प्रकार की अर्थव्यवस्था में साधनों पर सरकार तथा निजी व्यक्तियों दोनों का स्वामित्व होता है? तो हम लोग जानते हैं मिश्रित अर्थव्यवस्था। अर्थशास्त्र का दुर्लभता संबंधी विचार किसने दिया है? तो दुर्लभता संबंधी विचार नियोल रॉबिन्स ने दिया है। कल्याण संबंधी परिभाषा मार्शल ने दिया है। धन संबंधी परिभाषा एडम स्मिथ ने दिया है। तो यहाँ दुर्लभता बोला था नियोल रॉबिन्स होगा इसका। उपभोक्ता कौन है? तो उपभोक्ता कौन है? अपनी आवश्यकताओं को पूर्ति करने के लिए वस्तु और सेवाओं का उपयोग करने वाला। सातवां नंबर क्वेश्चन है, मांग का नियम लागू होने का कारण क्या है? तो सीमांत व्ययता ह्रास नियम, आय प्रभाव, प्रतिस्थापन भाव। तो इनका आंसर इनमें से सभी होगा। यदि एक वस्तु की कीमत कम होने से उस वस्तु पर उपभोक्ता का व्यय अधिक हो जाता है तो मांग की कीमत लोच होगी एक से अधिक। कैसे? तो यहाँ हम बताए हैं, तो इकाई से अधिक लोचदार मांग का परिभाषा है जिस अनुपात में मूल्य में परिवर्तन हो रहा हो उससे अधिक अनुपात में मांग में परिवर्तन हो तो उसे इकाई से अधिक लोचदार मांग कहते हैं। ग्राफ से भी यहाँ समझ सकते हैं, ग्राफ भी दे दिए हैं। जैसे पहले मूल्य था ओपी और हम लोग मात्रा कहते थे ओ क्यू, अब मूल्य में क्या हुआ, कमी हो गया, डेल्टा पी कमी को बताया, तो मूल्य हो गया ओपी से घटकर ओ पी वन और मात्रा ओ क्यू से बढ़कर हो गया ओ क्यू वन। तो यहाँ देख रहे हैं दूरी, जितना मूल्य में परिवर्तन हो रहा है उससे ज़्यादा मात्रा में परिवर्तन हो रहा है, तो ये हो गया इकाई से अधिक। तो यही चीज़ यहाँ बोल रहा है कि यदि वस्तु कीमत कम होने से कम हो गया, मतलब ओपी से घटकर ओपी वन हो गया, उपभोक्ता व्यय अधिक होता है, तो उपभोक्ता व्यय मतलब ज़्यादा खरीद रहा है, तो ज़्यादा खरीद रहा है तो मात्रा आगे बढ़ा, तो यहाँ पर ज़्यादा मात्रा बढ़ रहा मतलब इकाई से अधिक। यदि एक वस्तु की मांग रेखा कीमत अक्ष वाई अक्ष के समांतर खींची गई हो तो इसका तात्पर्य है कि उस वस्तु की मांग की लोच का मान क्या होगा? तो इसका मान होगा शून्य। यहाँ ग्राफ बता दिए हैं, देखिए वाई अक्ष के समानांतर ये वाई अक्ष और इसके समांतर रेखा खींचेंगे तो यहाँ पर मांग की लोच जीरो का है कि इसका मतलब है कि मूल्य में परिवर्तन होने पर मात्रा में कोई परिवर्तन नहीं होगा। मूल्य जब ओ पी टू था तो भी ओ क्यू मात्रा खरीदते थे, जब ओ पी टू से बढ़कर ओ पी थ्री हो गया तो भी ओ क्यू ही मात्रा खरीद रहे, और जब मूल्य घट कर ओ पी वन हो गया तो भी ओ क्यू मात्रा ही खरीद रहे, इसलिए इसमें कोई परिवर्तन नहीं हो रहा, इसलिए मांग की लोच शून्य होगी। तो इसका आंसर नौमा का ए हो गया। यदि किसी वस्तु की मांग वक्र का समीकरण Q बराबर टेन माइनस पी है तो वस्तु की प्रति इकाई कीमत दो रुपया होने पर वस्तु की मांग मात्रा क्या होगी? तो यहाँ पर आपका Q बराबर टेन माइनस पी है। अब P का मूल्य दिया हुआ है कितना, दो रुपया, तो यहाँ दो बैठा देंगे। अब दस में दो चला गया तो आठ बचा, तो इसका आंसर हो जाएगा आठ। तो यहाँ आठ हो गया, मतलब डी आंसर सही है आपका। एक सरल रेखा मांग वक्र के प्रत्येक बिंदु पर मांग की कीमत लोच का मान क्या होता है, तो बदलता है। तो इसका आंसर सी होगा। फिगर यहाँ बता दिए हैं बिंदु प्रणाली के हिसाब से, बिंदु प्रणाली के ई बोल्डिंग ने दिया था। और यहाँ देख रहे हैं, यहाँ पर मांग की लोच इकाई से अधिक होती है, यहाँ पर सॉरी यहाँ मांग की लोच अक्ष पास अनंत होती है, यहाँ पर इकाई से अधिक, और बीच में मांग की लोच इकाई के बराबर होती है। और जैसे नीचे आएंगे मान घटता है तो मांग की लोच इकाई से कम, और ये अक्ष पर घटते घटते शून्य हो जाता है। तो यहाँ पर हर बिंदु पर मांग की लोच क्या हो रही, बदल रही है। तो इसका आंसर सी हो गया। बारह नंबर क्वेश्चन, माना कि एक बाजार में केवल दो उपभोक्ता हैं तथा एक वस्तु के लिए जिनकी मांग को निम्न तालिका से दिखाया गया है। मांग यहाँ दिखाया गया, मूल्य कितना है, तो मूल्य आपका दिया हुआ है एक से सात तक, और पहला व्यक्ति का मांग दिया हुआ है, दूसरा व्यक्ति का मांग दिया हुआ है। क्वेश्चन है आपका, वस्तु की कीमत चार पर वस्तु की बाजार मांग मात्रा क्या हो, तो चार इकाई यहाँ है, वस्तु के चार कीमत होने पर। तो अब व्यक्तिगत मांग क्या है कि व्यक्तिगत मांग को जोड़ने से बाजार मांग प्राप्त होता है, तो छः और सोलह को जोड़ देंगे तो मेरा आंसर आ जाएगा बाईस। तो इसका आंसर हो गया बाईस। तो बारह का सी हो गया। तेरह में हम लोग आते हैं, उपभोक्ता संतुलन के व्याख्या में उदासीन वर्ग का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था, तो जे आर हिक्स। रसगुल्ला की कीमत कम होने से गुलाब जामुन की मांग क्या होगी, तो कम हो जाएगी, क्योंकि दोनों प्रतियोगी वस्तु हैं, अगर एक का दाम कम होगा तो दूसरा का मांग कम हो जाएगा।
निम्नलिखित में से किस वस्तु संयोग की मांग संयुक्त मांग होती है? मतलब जब एक का मांग करेंगे तो दूसरा का भी मांग करना पड़ेगा, तो ऐसा होता है कार और पेट्रोल में। कार खरीदेंगे तो पेट्रोल तो भरना ही पड़ेगा उसमें, तो सी आंसर होगा। यदि किसी वस्तु की मांग रेखा मात्रा एक्स अक्ष के समानांतर है तो वस्तु की मांग की कीमत लोच का मान क्या हुआ? इसके पहले वाला भी बता चुके हैं, ए आंसर होगा इन्फिनिटिव। यहाँ फिगर है, एक्स अक्ष के समानांतर खींचेंगे तो यहाँ मांग की लोच अनंत होगा। किस साधन की कीमत को ब्याज कहा जाता है? तो साधन की कीमत को हम लोग पूंजी को ब्याज, श्रम को मजदूरी, भूमि को लगान और साहस को लाभ मिलता है। तो यहाँ पूछ रहा है कीमत को ब्याज का, ब्याज किसको मिलता है? तो पूंजी को, तो सत्रह का बी। दो साधन श्रम एल और पूंजी के लिए उत्पादन फलन का स्वरूप क्या होगा? तो ये उत्पादन फलन का स्वरूप बनेगा क्यू बराबर फंक्शन ऑफ एल के, तो ए आंसर सही है। एक उत्पादन फलन में साधनों के किस संयोग को शामिल किया जाता है? तो किसी भी संयोग को, डी आंसर होगा। उस वक्र का क्या कहा जाता है जो समान उत्पादन करने वाले दो साधनों के विभिन्न संयोगों को दर्शाता है? तो उसको हम लोग सम उत्पाद वक्र कहते हैं, सी आंसर होगा। दो साधनों एल तथा के के लिए उत्पादन फलन क्यू बराबर ए एल पर पावर अल्फा के बीटा है, तो श्रम की जीरो इकाई के रोजगार से कुल उत्पादन पर क्या होगा? तो इसको हम लोग देखते हैं। क्यू बराबर ए, श्रम को मान लिया यहाँ का, श्रम को जीरो मान लिया, तो श्रम की जगह जीरो बैठा देंगे पर पावर अल्फा के पर पावर बीटा। अब किसी भी संख्या से अगर हम लोग जीरो को किसी भी संख्या से गुना करते तो उसका मान शून्य आता है, तो मेरा आंसर ए सही होगा, मतलब इक्कीस का ए। बाईस है, निम्नलिखित में से किस वक्त का आकार उत्पाद अक्ष एक्स अक्ष के समानांतर होता है? तो हम लोग कुल स्थिर लागत एक्स अक्ष के समानांतर होता है। कॉब डगलस उत्पादन फलन क्यू बराबर ए एल पर पावर अल्फा के बीटा में पैमाने का वृद्धिमान प्रतिफल प्राप्त होता है जब A plus B greater than one होगा। बी आंसर सही है। एक लागत फलन के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो यह लागत और आगत के बीच का संबंध है। अगला क्वेश्चन है, एक उत्पादक दो साधनों श्रम एल तथा पूंजी के के भिन्न तीन संयोगों एल सिक्स के थ्री और वाई संयोग है और यहाँ जेड संयोग है, किसी वस्तु की चालीस इकाई का उत्पादन कर सकता है। यह मानते हुए कि श्रम और पूंजी पर उसे प्रति इकाई लागत क्रमशः दो रुपया तीन रुपये है, तो उत्पादन के लिए किस साधन संयोग का चयन करेगा? तो जब उत्पादक उसी मतलब साधन का चयन करता है जिसमें उसको लागत कम से कम पड़े, तो हम लोग लागत को देखते हैं किससे कितना मिलता है। तो हम लोग एक्स का जो यहाँ आपका छः देख रहे हैं, ये छः को इससे गुना कर देंगे तो छः दूनी हो गया बारह, और तीन को गुना करेंगे ये तीन से तो हो जाएगा तीन तिया नौ, तो छः दूनी बारह और प्लस, सॉरी प्लस नौ, तो आपका हो गया इक्कीस। उसी तरह ये आपका x का निकला, x का इक्कीस आया, y का हम लोग देखेंगे तो चार को दो से गुना करेंगे, ये चार गुना दो तो हो गया चार दूनी आठ और चार और तीन बारह, कितना हो गया आपका बीस, तो y का बीस निकला। अब z का, तो z का हो जाएगा मेरा तीन को दो से गुना करेंगे तो छः और छः तिया अट्ठारह, तो इसका हो जाएगा मेरा चौबीस, जोड़ देंगे दोनों चौबीस। अब सबसे कम किस में है, इसमें इक्कीस है, इसमें चौबीस है और y में आपका बीस है, तो उसको बीस साधन का संयोग से उसको मतलब लागत कम लगेगा तो वो y को चुनेगा, तो इसलिए इसका आंसर हो जाएगा आपका बी वाई। अल्पकाल में एक उत्पादक को पचास रुपये की लागत का वहन करना ही पड़ता है, चाहे वह उत्पादन करे अथवा ना। इसका मतलब ये जो है वो आपका टी एफ सी है, पचास रुपया क्या है, टी एफ सी है आपका पचास। और उसके बाद है परिवर्तनशील साधन पर साठ रुपये खर्च करता है, तो टी वी सी हो गया आपका साठ। तो औसत कुल लागत निकालना, औसत कुल लागत मतलब ए टी सी निकालना है, तो पहले हम लोग टी सी निकालेंगे। तो टी सी क्या होगा, तो टी सी का फॉर्मूला आता है T F C plus T B C, मतलब पचास प्लस साठ बराबर आपका आ जाएगा एक सौ दस। अब उत्पादन दस इकाई का उत्पादन है, तो दस से इसको अगर हम भागा लगा देंगे तो ए टी सी हो जाएगा, तो दस से भागा ये शून्य से ये शून्य कट गया, तो ए टी सी का मान मेरा आ गया ग्यारह, तो इसका आंसर हो जाएगा ग्यारह। तो यहाँ देख रहे हैं सी आंसर सही है। एक पूर्ण प्रतियोगी बाजार में सभी फर्म किस प्रकार की वस्तुओं उत्पादन करती है, तो समरूप वस्तु। एक पूर्ण प्रतियोगी बाजार में कीमत स्वीकारक कौन होता है, तो केवल विक्रेता। एक पूर्ण प्रतियोगी फर्म के लिए कुल आगम वक्र का आकार कैसा, तो धनात्मक ढाल वाली एक सरल रेखा। यदि किसी वस्तु कीमत में चार प्रतिशत की कमी करने से उसकी पूर्ति की मात्रा में पाँच प्रतिशत की वृद्धि हो जाती है तो वस्तु की पूर्ति होगी, तो मात्रा बट्टा कीमत में प्रतिशत परिवर्तन करें मतलब पाँच बट्टा चार, तो आपका ग्रेटर देन होगा, मतलब सापेक्षिक लोचदार कहलाएगा। सी आंसर सही है। यदि दीर्घकाल में एक पूर्ण प्रतियोगिता पूर्ण प्रतियोगी फर्म के लिए वस्तु कीमत औसत लागत से कम है तो फर्म वस्तु की कितनी इकाई उत्पादन करेगा, तो उत्पादन का निर्धारण नहीं हो सकता है, काहे कि वो दोनों चीज़ को निर्धारित नहीं करेगा, इसलिए उत्पादन निर्धारण नहीं हो सकता।
यदि एक बाजार में यदि फर्मों की संख्या बढ़ जाए तो वस्तु की पूर्ति बढ़ जाएगी, फर्म फर्म ज़्यादा होगा तो पूर्ति भी ज़्यादा होगा, तो क्या होगा, वस्तु पूर्ति बढ़ जाएगी। सी बी आंसर सही है। बाजार में पूर्ति आधिक्य की स्थिति उत्पन्न होती है जब तो वस्तु की मांग की तुलना में पूर्ति अधिक हो जाए तो आधिक्य हो जाएगा। दीर्घकाल में वस्तु की मांग बढ़ने से साम्य कीमत में वृद्धि होगी। बाजार संरचना में प्रतियोगिता बढ़ने से फर्मों के बीच प्रतियोगिता के व्यवहार में वृद्धि होगी। एक एकाधिकारी वस्तु की मांग की लोच एक से कम होती है जब सीमांत आय ऋणात्मक होती है, मतलब डी आंसर सही है। एक एकाधिकारी बाजार में फर्म की कुल संप्राप्ति मतलब कुल आय बोल सकते हैं इसको अधिकतम होगी जब सीमांत संप्राप्ति का मान होगा शून्य। एक एकाधिकार निम्न में से किसका निर्धारण कर सकता है? तो कीमत तथा मात्रा किसी एक का ही निर्धारण कर सकता है, इसका आंसर होगा डी। एक फर्म संतुलन की अवस्था में होगी जब तो कुल संप्राप्ति और कुल लागत के बीच का अंतर अधिकतम होगा। चालीस है, नीचे दिए एक फर्म के लिए सीमांत आगम अनुसूची से वस्तु की पांच इकाई उत्पादन से कुल आगम क्या होगा? तो कुल आगम यहाँ पर आपका जो टेबल में दिया वो मात्रा दिया, सीमांत आगम दिया, और आपको पांचवा इकाई का पूछ रहा है, तो पांचवा इकाई का सीमांत जब दिया हुआ और आपको कुल निकालना है तो कुल का फॉर्मूला होता है टी आर बराबर सिग्मा एम आर, मतलब एम आर को जोड़ते जाइए तो आपका टी आर निकल जाएगा। तो जोड़िए दस और आठ को, दस आठ छः चार दो, पांचवा इकाई तक ही पूछ रहा है तो दस आठ छः चार दो को हम लोग जोड़ देंगे तो मेरा आंसर आ जाएगा तीस। तो इसका आंसर हो जाएगा सी तीस। बच्चों कोई समस्या हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।